सब्सक्राइब करें city news jharkhand व पाएँ झारखंड की तमाम खबरें।
दीपावली के पटाखों से दुकान में लगी भीषण आग, समय रहते पाया गया काबू, बड़ा हादसा टल गया। एक ओर जहां दीपावली के लेकर जिलेवासी पूरे उत्साह के साथ दीपावली मना रहे थे, तो वहीं दूसरी तरफ एक दुकान में भीषण आग लग गई। दुकानदार की बात माने तो लोग बेतरतीब तरीकों से पटाखे फोड़ रहे थे, वहीं इन पटाखों से कई तरह के नुकसान भी हुई। इसी क्रम में शहर में दीपावली में छोड़े गए पटाखों की चिंगारी की वजह से छमुहान के समीप बड़ी मस्जिद के ठीक सामने साहिल कॉम्प्लेक्स के में उपस्थित एम करण कलर लैब में आग लग गई। हालांकि समझबूझ से समय रहते आग पर काबू पा लिया गया, जिससे बड़ा हादसा होते होते रह गया। इस बाबत कलर लैब के संचालक अरुण कलर ने बतलाया कि इस हादसे में पचास हजार से एक लाख तक की संपत्ति जलकर नष्ट हो गया है। पटाखों की चिंगारी उड़कर उनकी दुकान के बाहर रखे फोटो फ्रेमिंग के सामान में लगी और आग, हालांकि आसपास लोगों ने तत्काल पानी डालकर इसे बुझा दिया। मौके पर फायर ब्रिगेड की गाड़ी भी पहुंची थी, लेकिन उसके पहले ही आग पर काबू पा लिया गया। उन्होंने कहा कॉम्प्लेक्स के नीचे कुछ लोग पटाखे फोड़ रहे थे। ऐसी संभावना है कि पटाखे से निकली चिंगारी उड़कर दुकान के शटर के पास रखे सामान में लग गई, जिससे सामानें जलकर नष्ट हो गए। फोटो फ्रेमिंग से संबंधित आइटम वहां पर मौजूद थी। मौके पर स्थानीय लोगों की मदद से आग पर पूरी तरह काबू पा लिया गया। आग बाहर रह गया और अंदर प्रवेश करने पर भारी नुकसान हो सकता था। वहीं घटना की सूचना पाकर पूर्व मंत्री के एन त्रिपाठी, नगर परिषद के पूर्व अध्यक्ष मनोज सिंह, शहर थाना प्रभारी इंस्पेक्टर अभय कुमार सिन्हा, टीओपी वन प्रभारी रेवा शंकर राणा मौके पर पहुंचे और घटना की जानकारी दी। मोहित सिंह की रिपोर्ट।